क्या आपका भी adsense account close हो चुका है? क्या आपके adsense account को गूगल ने बंद कर दिया है? तो आपको मेल पे ज़रूर मिला होगा इनवैलिड का रीज़न। तो अगर आप इसको चालू करना चाहते हैं तो चालू करने के लिए सबसे पहले गूगल को आपको करनी पड़ेगी अपील। अपील में एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, वो है publisher id. आईडी अगर आपका गूगल एडसेंस बंद हो चुका है तो आपका अकाउंट वहां पे शो नहीं करेगा, ना ही publisher id शो करेगी। तो आप परेशान ना हो, मैं आगे वाली वीडियो में आपको publisher id कहाँ मिलेगा ये मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं हूं निसार अहमद, आप देख रहे हैं Mobile Guru. चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए आपका एक your account has been close by Google दिखा रहा है आपका। तो मेरी तरह आप अगर आप भी परेशान हैं और ये इनवैलिड एक्टिविटी के कारण आपका अकाउंट adsense अकाउंट डीएक्टिवेट हो गया है, क्लोज हो गया है, तो आप गूगल को एक अपील कर सकते हैं, एडसेंस को, इनवैलिड ट्रैफिक अपील। यहाँ पे आपको एडसेंस अकाउंट की ज़रूरत पड़ेगी। ये देख सकते हैं आप पब्लिशर कोड, publisher id जो PUB से स्टार्ट होगी और आपको यहाँ पे फीड करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अकाउंट में आपको publisher id नहीं दिखेगी, यहीं पे publisher id शो होती है। तो घबराएं नहीं, या जीमेल में publisher id मिल जाएगी, या फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे publisher id दी हुई है। आप अपने अकाउंट को लॉगिन जब करेंगे तो आपको यहाँ पे publisher id दिख जाएगी। फिर आप इस तरह publisher ide यहाँ से कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं यहाँ पे, और बाकी जो इसकी जो रिक्वायर्ड फील्ड है उसको आप भर सकते हैं और भरने के बाद आप उसको सबमिट कर सकते हैं। गूगल एक दो दिन में इसको चालू कर देगा और आपकी अकाउंट चालू हो जाएगी।
अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।